जिन्ना को लेकर यूपी की सियासत एक बार फिर घर माने लगी अकलिश शादों के बाद उनके साथ चुना में सियासी जुगलबंदी करने वाले उन प्रकाश राजबर भी जिन्ना की पैरवी करते नसर आए मुस्लिम वोट बैंक को अपनी ओर मोरने की चाहत में ओपी राजबर यहां तक बोल गए कि अगर जिन्ना देश के पुरधार मंतरी होते तो देश का बटवारा नहीं होता राजबर की जिन्ना प्रेम के बाद बीजेपी हमलावार हो गई है बीजेपी ने राजबर को सियासी खरवूजा करार दिया है क्या मुस्लिम वोट बैंक को साथने की कोशिश में अकलेश और राजबर का जिन्ना प्रेम जागा है क्या OEC के एंट्री से दोनों ने ताओ को मुस्लिम वोट बैंक कि सकने का डर है क्या इसलिए जिन्ना प्रेम का दिखावा किया जा रहा है सबसे बड़ा मुद्धा मैं आज इसी पर करेंगे अपने महमानों से चर्चा लेकिन उससे पहले दर्शकों को एक रुपोर्ट दिखाते है जिन्ना को लेकर यूपी की सियासत में एक बार फिर से भूचाला गया है अकले श्यादव के बाद अब सुहल देव भारतिया समाजबाटी के अधवश भूपी राजबर ने जिन्ना की तारीफों के पुल बांदे है देश के पहले प्रधान मंत्री जिन्ना को बना दिया गया होता तो भारत का बटवारा ही नहीं होता ना को देश का पधन मंत्री ही लोग बना दिये होते इस बात को अडवानी जी के बिचार को पढ़िए अटल जी के बिचार को पढ़िए जो समदेश के सुपचिंतें के उनकी बिचार को पढ़िए वो क्यों उनकी तारीब करते थे वो लोग उनकी तारीब क्यों करते थे उपी राजबर के बयान पर बीजेपी हमलावर हो गई है मुहमद अली जिन्ना को कुछ राजनेतिक दलों ने अलादीन के चिराक का जिन्न समझ लिया है और लग रहा है कि ये मंचाही मुरादपुरी कर देगा, वोटिं को दिला देगा, वोटों से जोली भर देगा लेकिन साइद उपी ये मालूम नहीं है कि मुहमद अली जिन्ना को ये देश खलनायक मानता था, खलनायक मानता है और खलनायक ही मानता रहेगा ट्विट के जरिये भी बीजेपी ने उपी राजबर के साथ अखिलेश को भी आड़े हातों लिया यूपी बीजेपी ने लिखा है कि एक कहावत है खरभूजे को देखकर खरभूजा रंग बदलता है जबसे ओम प्रकाश राजबर सपा के शरणा गत हुए हैं उतना ही बोलते हैं जितना अखिलेश्ट सिखाते हैं जुनाओ आते आते ओम प्रकाश जी अपने पार्टी का विलेश सपा में कर दे कोई आश्चर न होगा इससे पहले खरभूज आदव के जिन्ना वाले बयान पर भी जमकर बवाल हुआ था जिन्ना पर अखलेश के बाद ओपी राजबर के बढ़ाई था बयान ने बीजेपी को बैठे बिठाये बड़ा मुद्दा थमा दिया जिससे पार्टी भुनाने की भरपूर गोशिशों में जुटी हुई है यूपी में वैसी के एंट्री से जिन्ना प्रेम जागा ताकि मुस्लिम वोट बैंक इन लोगों के साथ रहे अकलिश की राप पर चल रहे हैं उन प्रकास राजपर क्योंकि अब सियासी जगलबंदी कर रहे हैं रमार साथ मेहमान चर्चा के लिए जुड़ चुके हैं डॉक्टर उमाशंकर राजपर जी प्रॉक्ता समाजवादे पार्टी आप दोनों मेहमानों का सबसे बड़ा मुद्दा में स्वागत है डॉक्तर उम्प्रकास राजपर जी आखिर क्या हूं और कैसे अचानक जरूरत जिन्द चिन्ना की आण कि बात कर रहे हैं कि पहला पधान मंत्री देश का जिन्ना को बनाया जाना चाहिए था बटवारा नहीं होता प्रधान मंत्री का पद नहीं मिला तो देश का बटवारा हो गया जिसका महिमा मन्ननों प्रकाश राजबर कर रहे हैं तो यह तो मैं बता दूँ कि यह केवाल नहरू प्रेम था लोगों का अगर नहरू अगर इस तरश नहीं होते हैं आप वकालत कर रहे हैं कि जिन्ना को पहला मुर्दान मंत्री देश का बना दिया जाता तो आज देश का बटवारा नहीं होता और आपकी पार्टी जिनके सब्सक्राइब लाज इस बारि लेत हैं जो हुआ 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 ह來 लिए हुं आप से मेरी बास चुरू है आपके बड़े मितां है मैं उमासांक्र राजबाराग लाइए है कंब तरह संज произош approximately कब्चा कविता मैं करकार संदर्श तु कि क्रांट नहीं पेलेग्ना 이 carryar के वह ले निश्य से पहले आप करा रहें कि जिन्ना भहत अच्छे थे रूदर्धान değil अजaway कि बहुम ने देश के असे या नाम और शिया जा रहा है कि वहल नाम के अशिया कि अच्छा वाज़तु इसे निश्य वार्णी वार्णा यॖानिंन पिश्वानी नहीं कि प्रसंसा गुर्गान करते दूसरी बाद घुमानी प्रधान मत्री जी वह आप भी करेंगे वह जो करेंगे वह भी आप करेंगे धर्मेंद्राजी जब दीजाए दर्मेंद्राजी भी निताओं नहीं महिमा मंदन किया इसलिए अखले शादो महिमा मंदन करते हैं तो क्या गलत है यह इस पी महिमा मंदन कर रही जिन्ना को लेकर तो क्या गलत है कि जिन ताकतों ने इस देश को भारत माता की धर्ती को बाटा भारत माता की आचल को शिन भिन किया वो ताक्सें आज किसी नकीसी रूप में सुद्व को जिन्दा करना चाहती हैं और जिन्ना के नाम पर जिन्दा करना चाहती हैं ये घंडित राजनी समय इसकी धोर निंदा करता हूँ का रोप ये विजय्पू के बड़े निताओं ने प्रेम दिखाया तब तो बात नहीं हुई हम प्रेम दिखा रहें तो बड़ी बात हो जा रही है देखे किसी ये पुतरक है और इनकी जो है बेशरमी है किस तरह की बातें करते हैं कि भारता पार्टी के किसी नेता ने जिन्ना के प्रती सहिर देता दिखाई है जिन्ना खनायक रहा है इस देश के बटवारे का जब 40 करोर जनता इस देश में सोई ही थी तो जिन्ना के खनायक तो सुन लिए राजबर क्या कह रहा है राजबर का तली खान इतिहास को क्या जुट लाने चाहते हैं अगर वह इतिहास नहीं पड़े हैं अगबार के पन्नों को देख ले अगबार की कपिश आपके पास आएंगे वाश्कर जी अज शर्म नहीं आज गदी मिया को राजबर समाज ने इस फोहेज देव राजह देव ने जागी मिया को सबक सिखाया उससे सिकस्त दी राज काज वैंगे जिन्नाओं के अगर से अगर सकते हैं वाचान को चौनीं चलता है कपीश जी जो कहानी जो भाशार पढ़ते हैं अखलेश राजबर को भी कि जिन्ना आला जो पैराग्राफ है वो पढ़ते रहें कि ने ने हमको तो यह लगता है कि लाल कृष्णा अडवानीन दे दिया जी और अच्छा टापिक आप अच्छा है कि जिन्हा की टोपी अडवानी है सावर कर साथ ऐकिर सके के दो पहलू थे और एक गोड़े पशभारकर इस गोड़े का नाम 20p दायें बायें क्या कर रहें इतियास पढ़िए ना भारत का इतियास आधुनिक भारत का इतियास अगर आप स्वतन्तता अंदोलन पढ़ेंगे तो आपको दो 22 मार्ट 1942 को और किस्ते कहने कि क्योंकि जिसकी 60 रुपे पेंशन उठाते थे अंग्रेजों के कहने पर झाना साफ कांगरेश्च चूड के अलग हो गया और उन्हों पाकिصतान की मांग हो गें क्था साथ रूपए की पेंशन उस समय उठाते थे साथ रूपए बहुत होता है चाहराने में दो फिलो देशी की मिलता था सावरकर की मांग तो पूरी नहीं हुझा अरे भाई सुनिये तो मित्र आप एक मिट सुन तो लें हैं हम कहां कुछ कर नहीं के प्रवक्ता से हमको जवाब दिलाए हमें आपका जवाब नहीं चाहिए आप तो निस्पक्च आदमी हैं वह रहुत हैं यह प्रवक्ता से जवाब दिलाए कपीश जी कि शावर करें उस माफी नामें से ले करके और जो इन्हों ने आप बादिशों के साथ जिन्ना का साथ दिया लेकिन यह क्या करते है लाल कृष्णाडवानी जिन्हों ने किताब ने किताब मेरे सवाल का जवाब देंगे कि लिए आप चर्चा करने मेरे साथ आए बादिशों के सवाल के जवाब नहीं दे पा रहे हैं जवाब दे नहीं कर दिये नहीं पूछूंगा सवाल आप से अगर आप जवाब देना चाहते हैं कि मोदी ने क्यों समास्थ किया गया इस से मतलब नहीं तका नहीं है कि मेरे सवाल बाद दे का काम बेर भादी इतियास तो सभाजवाधी पारटवी लिख रही है ना इतियास सभाजवादी पार्टी भी ल openness को आत्म Linda bli t ya ne नहीं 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 कि गई इससे मतलब नहीं है तो बटवारा नहीं होता और उपर से करने का भारती जनता पार्टी ने प्रदान मंत्री बना कि गया अगर्चे मगर्चे जनाब इनी चंद बातों में दुनिया खराग इतिहास बहुत कुरूर होता है और इतिहास को जब पल्टा जाता है तो उसके जो अतीत के जख्म भरे का जो समय होता है वह बड़ा दुखाद होता है मुहमद अली जिन्ना इस देश के बटवारे का दोसी है वो इस भारत की आत्मा को उसने चिन भिन किया उसने भारत के साथ दुस्मनी की उसको जो भी अच्छा कहेगा महिमा मंदित करेगा उस पर राजनीत करेगा उसको कोई भी सच्चा भारती कभी भी स्युकार नहीं करे का पहली बात दूसरी बात सावरकर की टू नेशन ठ्योरी का समर्थन तो मुहमद अली जिन्ना ने किया जो लोग आज बड़ा बवार कर रहे हैं मेरा उनसे एक सवाल है कि इनके जो पुरोधा से प्रसाद मुखर जी चर्चा में कि बंगारी की बात हो रही है सावरकर का न लेकिन जिन्ना की तो बात माननी गयी ना प्र फिर भी ये महमवन नं क्यूं सब्सक्राइब को लेकार स्यासी पार्टियों को लेका यह किसने बात कही जिन लोगों ने बात की है वो राजनीत में जब सक्ता में रहे अपनी बिभाजन कारी सक्तिया रही है उनके नाम पर मद्दाताओं का धुदी करों करना चाहते है स्यामा प्रसाद मुखर्ची की मुस्लिम लीग की सरकार में मौजूद की और भारत के अंदोलन कारियों पर उनके आदेश पर चली नाची और गोली पर कोई चर्चा नहीं करता जिन्ना का इस देश से क्या रिष्टा है जिन्ना का इस देश की मानसित्ता से क्या रिष्टा है जिन्ना का भारत की सब्वेता और संस्क्राइब को रिष्टा नाता नहीं है इसको चुनाओ के समय कि लाया जाता है जिन्ना का क्या रिष्टा है भारत कर रहा है समाजवादी मादी के साथ मिलका यह इसको तो लेकिन का महिमा मननन क्यों नहीं मैं खुला बोलना हूँ अबाद अबाद क्यों अरे आज मैं आप से पूछ रहा हूं मेरा मैं उसका जवाब दे रहा हूं कि इस आजाद भारत के अंदर नहीं है अजवेदा नजी जावेदा अब समय के कवाद का जाकर पर मिलचांग यहां कुछ भान हो कि है यहसाई के दुर्दान ताकंदियों को अफगानीस्तान के मारवदप पाकिस्तान बहेंने वाले बार्तरी गर्दापाट इसक्री का मात जिन्ना की जिन्ना प्रेम जाग रहा है पहले समाजवादी पार्टी के साथ जिन्ना प्रेम उंप्रकाश राजबर भी दिखाते हैं और कहते हैं कि पहले प्रधान मंतरी जवाहलाल नहरू नहीं होने चाहिए जिन्ना को बना देते तो आप देश में बटवारा ना होता देश की ये इस्तिती नहीं होती सवाल इस बात को लेकर है कि अगर आपको मुस्लिम वोट बैंक चाहिए तो महिमा मंडन इस तरीके से कहा तक जायज है ये आकलन खुद वो मद्दाता भी करें जिनके लिए ये सिय आसद देश और प्रदेश के हित में है यूपी के वासी इसका अकलन जरूर करें इसी के साथ सबसे बड़ा मुद्दा मैं आज के लिए पस इतना है